नमस्कार दोस्तों, film lighting matters in every shot. Light आपकी फ़िल्म की टोन सेट करती है और उसको प्रोफेशनल बनाती है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे लाइट फिक्सचर्स के बारे में, टाइप्स ऑफ़ वीडियो लाइट कौन-कौन सी है वो जानेंगे, उनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को समझेंगे, कौन-कौन सी लाइटिंग एक्सेसरीज को आप अपनी लाइटिंग इंस्ट्रूमेंट के साथ यूज कर सकते हैं वो जानेंगे, और लास्ट में हम बात करेंगे रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स के बारे में। दोस्तों, मार्केट में कई तरह की लाइट अवेलेबल है, लेकिन इनको जानने से पहले हमें लाइट फिक्सचर्स को समझना जरूरी है। लाइट फिक्सचर एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जिसमें एक इलेक्ट्रिक लैंप होता है जो चमक पैदा करता है। सबसे पहले बात करते हैं ओपन फेस लाइट फिक्सचर्स क्या होते हैं। ये lighting fixture hard light create करते हैं जिससे आपके सब्जेक्ट पर हार्ड शेडो बनती है। इनमें कोई फिल्टर नहीं होता, जिससे कि बल्ब की लाइट सीधा सब्जेक्ट पर पड़ती है। फ्रेस्नल लाइट फिक्सचर, ये लेंस इवन लाइट प्रोड्यूस करते हैं जिससे कि इसे फ्लड लाइट से लेकर स्पॉट लाइट तक दोनों बनाई जा सकती है। ऐसा लैंप या रिफ्लेक्टर यूनिट और लेंस के बीच की दूरी को बदल के किया जाता है। कोई भी लाइट्स एक जैसा परफॉर्म नहीं करती। आपको सिचुएशन के अकॉर्डिंग lights को प्लान और एडजस्ट करना होता है। तो बात करते हैं टाइप्स ऑफ वीडियो lights के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं टंगस्टन लाइट के बारे में। इसको हम टंगस्टन हेलोजन भी बोलते हैं। टंगस्टन एक मेटल होती है, वो ही मेटल हमारे हेलोजन बल्ब के अंदर होती है जो हम अपनी शूटिंग के दौरान यूज करते हैं। टंगस्टन बल्ब का सबसे बड़ा फायदा उसके अंदर होने वाली हेलोजन साइकिल है, जिसमें pressurised halogen gas evaporated tungsten को वापस फिलामेंट में जाने में मदद करती है, जिससे कि फिलामेंट बेटर ल्यूमिनेंस पैदा कर पाता है। टंगस्टन लैंप्स हाई टेम्परेचर में ऑपरेट होते हैं, इसलिए इनका कलर टेम्परेचर हाई और इनकी ब्राइटनेस भी काफी ज्यादा होती है।
इनको यूज़ करके आप वार्म लाइट प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये ओपन फेस या फ्रेस्नल हो सकते हैं। टंगस्टन lights के क्या क्या एडवांटेजेस हैं? इनका कलर रेंडिशन ऑलमोस्ट परफेक्ट होता है। ये सस्ती होती हैं। इनका कलर टेम्परेचर स्टैंडर्ड टंगस्टन जो पहले हमारे घरों में यूज़ होती थी, उनसे बेटर होता है। कन्वेंशनल इनकैंडिसेंट से इनकी लाइफ ज़्यादा होती है। ऑन करते ही इनकी ब्राइटनेस फुल हो जाती है and it is dimmable. Tungsten lights के डिसएडवांटेजेस देखते हैं। ये काफ़ी गर्म हो जाती है। इनको हाई पावर की ज़रूरत होती है। The lamp is sensitive to oils and cannot be touched और ये बल्ब कभी कभी फट भी सकते हैं। तो इनको यूज़ करते हुए केयरफुल रहना भी ज़रूरी है। एच एम आई lights इसका फुल फॉर्म है hydrargyrum medium arc iodide. HMI lights are a metal halide gas discharge medium arc length lamp. HMI lamps पिचासी से 108 ल्यूमेंस पर वॉट की ब्राइटनेस प्रोड्यूस कर सकते हैं। ये ब्राइटनेस बल्ब के अंदर होने वाली मर्क्यूरी और इलेक्ट्रिसिटी के केमिकल रिएक्शन के कारण पैदा होती है। इनका कलर टेम्परेचर 5600 केल्विन होता है। डेलाइट को इमिटेट करने के लिए हम एचएमआई का इस्तेमाल करते हैं। ये लाइट फ्लिकर फ्री होती हैं और काफ़ी सालों से ये लाइट फ़िल्म मेकर्स की फेवरेट लाइट है। तो एचएमआई lights के क्या क्या एडवांटेजेस हैं? एक एचएमआई लाइट से आप रात में भी सनी डे जैसा इफ़ेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। इनका लाइट आउटपुट और कलर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है। अब एचएमआई lights के डिसएडवांटेजेस देखते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है। इनको यूज़ करने के लिए हाई पावर की ज़रूरत पड़ती है। ये 50 परसेंट ही डिम होती है और जैसे जैसे डिम होगी कलर टेम्परेचर इंक्रीज होगा। इसको इस्तेमाल करते हुए काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है, क्योंकि गिरने पर इनमें एक्सप्लोजन हो सकता है, जिससे टॉक्सिक केमिकल रिलीज़ होने का खतरा भी रहता है। अब बात करते हैं फ्लोरेसेंट lights के बारे में। Fluorescent light low pressure mercury gas discharge lamp होते हैं, जो फ्लोरोसिन का यूज़ करते हैं to produce visible lights by heating up the phosphor coating inside. ये टंगस्टन लाइट सोर्स से ज़्यादा इकोनॉमिकल और इको फ्रेंडली होती हैं। इनका कलर टेम्परेचर एचएमआई lights के कलर टेम्परेचर के आसपास होता है। ये 3200 केल्विन में भी अवेलेबल होती हैं। ये उन फ़िल्म सेट्स में यूज़ होती हैं जहाँ सिनेमेटोग्राफर्स एचएमआई यूज़ नहीं कर पाते।
इसके अगर एडवांटेजेस देखें तो इन्हें यूज करना काफी आसान होता है। इनको यूज करके आप सिनेमैटिक लाइटिंग क्रिएट कर सकते हैं। इनका इस्तेमाल आप इंटरव्यूज लेते हुए कर सकते हैं। ये ड्यूरेबल और एचएमआई के मुकाबले काफी सस्ती होती हैं और ये सॉफ्ट और इवन लाइट प्रोड्यूस करती हैं। इन lights की लिमिटेशन देखें तो इनमें फ्लिकर की प्रॉब्लम आती है। चीप फ्लोरेसेंट ट्यूब्स का कलर रेंडिशन काफी पुअर होता है। और लास्ट में हम लोग बात करते हैं एलईडी lights के बारे में। एलईडी का full form light emitting diode है। ये सॉलिड स्टेट सेमीकंडक्टर डिवाइस होती है। आजकल ये lights काफी ज्यादा पॉपुलर होने लग गई है डॉक्यूमेंट्री, वेडिंग और इंडी फिल्म मेकर्स के बीच में। ये अफोर्डेबल, ड्यूरेबल और लाइट वेट होती है। इन lights में आप बैटरीज का यूज करते हैं। डिमर की हेल्प से आप काफी एलईडी lights में कलर टेम्परेचर को भी चेंज कर सकते हैं, जैसे वार्म से कूल। इनके एडवांटेजेस देखते हैं। ये सॉफ्ट और इवन लाइट प्रोड्यूस करती हैं। इनका पावर कंजम्पशन लो होता है। ये बैटरी से भी चल जाती है। ड्यूरेबल और इको फ्रेंडली होती है। इन lights में करंट लगने का खतरा नहीं होता। ये एक्सप्लोड नहीं करती। और अगर हम इनके डिसएडवांटेजेस देखें तो कभी-कभी चीप एलईडीज का कलर टोन आपको डिजायर्ड रिजल्ट नहीं देता। चीपर एलईडीज कभी-कभी फ्लिकर क्रिएट कर सकती हैं अगर उनकी बैटरी डिस्चार्ज हो रही हो। तो दोस्तों, हमें कौन सी लाइट यूज करनी चाहिए? देखिए, हर लाइट का अपना अलग-अलग महत्व है। ये इस पर भी निर्भर करता है कि आप जो शूट कर रहे हैं वो कहाँ है, कब है और आपका सीन और स्टोरी किस प्रकार की है। अब बात करते हैं लाइटिंग एक्सेसरीज के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं बांडोर्स के बारे में। बांडोर में दो से चार मेटल डोर्स होते हैं that control the spill of the light. आप इन डोर्स को अपनी जरूरत के हिसाब से बंद या खोल सकते हैं to prevent light from spilling out the side of the instrument. आप इन्हें लाइट बीम बनाने के लिए, एक छोटे एरिया पर लाइट को फोकस करने के लिए या बैकग्राउंड से लाइट हटाने के लिए यूज कर सकते हैं। Scrims. Scrims are metal wire mesh discs that fit perfectly in front of the lens of a light. ये लाइट की इंटेंसिटी को कम करते हैं without affecting the quality of it. इसका इस्तेमाल जनरली हम तब करते हैं जब हमें लाइट का लुक और कलर दोनों अच्छा लग रहा है और हमें बस इंटेंसिटी को चेंज करना है while keeping everything else the same.
जेल्स। जेल्स एक लाइट डिजाइनर के लिए कलात्मक उपकरण है। हर लाइटिंग किट में colour correction gels, diffusion gels और न्यूट्रल डेंसिटी जेल्स होने चाहिए। इनकी हेल्प से आप अपने कलर टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। Umbrellas. An umbrella can turn a small intense reflector spot into a soft eye pleasing light. जब हम अम्ब्रेला से लाइट को पास या बाउंस कराते हैं तो लाइट डिफ्यूज हो जाती है, जिससे ऑब्जेक्ट पर पड़ने वाली लाइट इवन टोन्ड हो जाती है, जो काफी आई प्लीजिंग होती है। Soft boxes. Like an umbrella, soft box can turn a small intense spot into a large soft light. ये अम्ब्रेला से ज्यादा इवन और सॉफ्ट लाइट प्रोड्यूस करती है, making it ideal for lighting faces. Mounts. Mounting accessories lighting kit का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है। इसकी मदद से आप अपनी lights को वहां भी यूज कर सकते हैं जहां आप लाइटिंग स्टैंड का यूज नहीं कर सकते। इसमें डोर हैंगर्स, माउंटिंग क्लैंप और सीजर क्लिप्स आते हैं। लाइट स्टैंड। लाइट को माउंट करने के लिए लाइट स्टैंड की जरूरत होती है। लाइट स्टैंड्स ड्यूरेबल होते हैं और ये अलग-अलग साइजेस में आते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों रिफ्लेक्टर्स एंड डिफ्यूजर्स के बारे में। आप लाइट के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए रिफ्लेक्टर्स का यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका लाइट सोर्स सन है तो आप सनलाइट को बैकलाइट और की लाइट दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। बैकलाइट आपकी डायरेक्ट सनलाइट होगी और की लाइट आपको सनलाइट को रिफ्लेक्टर से रिफ्लेक्ट करा के मिलेगी। डिफ्यूजर्स आपकी लाइट को स्प्रेड और हार्ड लाइट को सॉफ्ट करते हैं। तो देखते हैं इन दोनों को खरीदने से पहले आपको क्या-क्या कंसीडर करना होता है। Size, large stand mounted reflectors या डिफ्यूजर्स काफी महंगे होते हैं as compare to small reflectors से। स्मॉल रिफ्लेक्टर्स या डिफ्यूजर्स को आपको सब्जेक्ट के क्लोज पोजीशन करना होता है देन लार्जर वंस, लेकिन बड़े रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स को मैनेज करना डिफिकल्ट होता है। शेप, रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स का आकार उनके द्वारा लाइट को बदलने में हेल्प करता है। गोल आकार के रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स को आसानी से रखा और भेजा जा सकता है। स्क्वायर आकार के रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स बहुत मजबूत होते हैं। रेक्टेंगल शेप वाले रिफ्लेक्टर्स और डिफ्यूजर्स राउंड वालों की अपेक्षा एक बड़े एरिया में लाइट को फैला सकते हैं।
कलर रिफ्लेक्टर्स तीन कलर में आते हैं, व्हाइट, सिल्वर और gold. White reflectors white light को डिफ्यूज करते हैं, जो कि आपके सब्जेक्ट की आँखों को इफेक्ट नहीं करती। सॉफ्ट डिफ्यूज फिल लाइट के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। You can use the silver reflector to create a sharper, more sparkling light on the subject. Silver reflectors एक लैंप से लाइट रिफ्लेक्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं। सब्जेक्ट के स्किन टोन को वार्म करने के लिए गोल्ड रिफ्लेक्टर्स का यूज किया जाता है। Gold reflectors work well when reflecting sunlight. Gold reflectors की हेल्प से आप अर्ली मॉर्निंग या लेट आफ्टरनून वाली वार्म कलर्ड लाइट को सिमुलेट कर सकते हैं। रिजिडिटी, पोर्टेबिलिटी भी रिफ्लेक्टर्स एंड डिफ्यूजर्स का एक महत्वपूर्ण फीचर है। बहुत सारे मॉडल्स छोटी और आसानी से कैरी करने वाले यूनिट्स में आते हैं। अगर आप एक छोटी कार से कहीं जा रहे हैं तो एक चार बाई छह का सॉलिड फ्रेम डिफ्यूजर आपके लिए सही नहीं होगा। दोस्तों, बाजार में बहुत सारे लाइटिंग टूल्स अवेलेबल हैं। अपनी जरूरत के हिसाब से आप इन lights को खरीद सकते हैं या फिर ये lights आपको रेंट में भी मिल जाती हैं। एक लाइट किट खरीदते समय आपको बल्ब का टाइप, ऑप्शनल एक्सेसरीज, पोर्टेबिलिटी का ध्यान रखना चाहिए। रिफ्लेक्टर्स खरीदते समय अपनी जरूरत के हिसाब से साइज, आकार और पोर्टेबिलिटी का ध्यान रखिए। अगर आप लाइटिंग का यूज करना स्टार्ट करेंगे तो आप अपनी वीडियोस में एक बड़ा अंतर देखेंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में सिर्फ इतना ही। धन्यवाद।